नमस्कार, मैं हूं अवंतिका श्रीवास्तव। BansalNews की खास पेशकश लक्ष्य में आपका स्वागत है। अगर आप भी अपने करियर को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम आपके बहुत काम का है, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक्सपर्ट्स करेंगे आपका मार्गदर्शन और बनेंगे लक्ष्य हासिल करने में मददगार। हमारे खास कार्यक्रम लक्ष्य में हम उन लोगों से आपको रूबरू कराते हैं जो शिक्षा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं और छात्रों के मन में करियर को लेकर उठने वाले सवालों का जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर बढ़े इसके लिए निरंतर प्रयास कर रहे हैं। लक्ष्य की इस खास पेशकश में हमारे साथ भोपाल से अरविंद सेन मौजूद हैं, जो कि A.K. फिजिक्स कोचिंग क्लासेस हर्षवर्धन नगर भोपाल के डायरेक्टर हैं। साथ में मौजूद हैं आशीष शाह, जो कि A.K. फिजिक्स कोचिंग क्लासेस के स्टूडेंट हैं। लक्ष्य में आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अरविंद सर का रुख करेंगे। सबसे पहले सवाल मेरा आपसे यही है सर कि आप अपने कोचिंग क्लासेस के बारे में बताएं, साथ ही आपके क्लासेस में मैथ्स स्ट्रीम के कितने स्टूडेंट हैं, इस जानकारी को भी हमारे साथ साझा करें।
जी मैम, जैसे मैं अरविंद सिंह, तो मैं सबसे पहले बताता हूँ कि मैं विगत नौ वर्षों से शिक्षा के क्षेत्र में काम आ, काम कर रहा हूँ और मेरी जो ब्रांचेस है तो हर्षवर्धन नगर, भीम नगर और अशोका गार्डन और इसके साथ ही एमपी नगर में क्लासेस संचालित करता हूँ। आज जैसे कि हमारे यहाँ पर बात हुई कि यहाँ पे कितने बच्चे हैं, तो हमारे यहाँ पे 700 से 800 बच्चे हर साल पढ़ के निकलते हैं। और हमारे यहाँ पे केमिस्ट्री के डायरेक्टर की बात करें, केमिस्ट्री के जो डायरेक्टर हैं बहुत प्रसिद्ध टीचर हैं, श्री मशकूर सर केमिस्ट्री क्लासेस करते हैं। इसके साथ में अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में योगदान जो महत्वपूर्ण योगदान देते हैं तो हमारे आशीष सर, और साथ में हर्षवर्धन नगर और हर्षवर्धन नगर के साथ साथ भीमनगर में किशोर मेहर सर मैथ्स क्लास लेते हैं। और कॉमर्स के क्षेत्र में बात करें तो राकेश दुबे सर कॉमर्स की क्लासेस लेते हैं। और इसके साथ ही अगर बात करें एमपी नगर में तो एमपी नगर में प्रतियोगी सिविल सर्विसेज की तैयारी भी कराई जाती है, तो वहाँ पर कपिल सर के साथ, कपिल दुबे सर के साथ यहाँ पे कंपटीशन की तैयारी भी कराते हैं। और हमारे यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि 700 से 800 विद्यार्थी पढ़ते हैं और हमारे यहाँ पे ऑनलाइन, ऑफलाइन, लाइव क्लासेस सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध कराई जाती हैं।
चलिए इसी कड़ी में आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, आप किस स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, साथ ही आप अपने एग्जाम की तैयारियां किस तरह से करते हैं?
मैम मैं मैथ्स स्टूडेंट्स मैथ्स का स्टूडेंट हूँ। मैं अपनी तैयारी सुबह कुछ टाइम सुबह मैथ्स का क्लासेस अटेंड करने के बाद प्रैक्टिस के लिए टाइम निकालता हूँ और केमिस्ट्री मुझे ज़्यादा टफ लगती है तो केमिस्ट्री इवनिंग टाइम रहता है।
बिल्कुल, यानी कि जो सब्जेक्ट आपको टफ लगता है उसकी तैयारी आप सबसे पहले कर लेते हैं। चलिए अरविंद जी, आपकी ओर रुख करना चाहूँगी। तीन स्ट्रीम्स होती हैं बेसिकली और मैथ्स, बायोलॉजी, आर्ट्स रहती है। बेसिकली देखा जाता है कि लोग कहीं ना कहीं मैथ्स की तरफ या फिजिक्स की तरफ ज़्यादा डाइवर्टेड रहते हैं। आपने अपने करियर में कैसे कितने बच्चे देखे हैं कि जो आर्ट्स की तरफ भी थोड़ा सा इन क्या कह सकते हैं कि थोड़ा सा इन्वर्टेड हैं?
तो जैसे मैम आजकल अगर देखा जाए तो बच्चे, कुछ बच्चों का जुनून होता है कि शुरू से कि हमें मैथ साइंस लेना है, फिर मैथ साइंस लेते हैं, तो फिर कुछ बच्चों को रहता है कि मुझे आर्ट्स सिविल सर्विसेज में आते हैं। तो आजकल जितने भी बच्चे मुझे देखने को मिलते हैं तो साइंस स्ट्रीम के ज़्यादा बच्चे मिलते हैं, क्योंकि उनको पता है कि वो किसी भी फील्ड में जा सकते हैं। किसी भी फील्ड में जाने का मतलब होता है कि वो सिविल सर्विसेज में जा सकते हैं, इंजीनियरिंग फील्ड में जा सकते हैं, मतलब उनको जिस फील्ड में करियर बनाना उस फील्ड में जा सकते हैं। और दूसरी बात, हम लोग जैसे बच्चों की है तो बच्चों को बिल्कुल सभी क्षेत्र में बिल्कुल वहाँ पर उनको मोटिवेट करते हैं और सभी फील्ड की जानकारी देते हैं। तो बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है कि उसको किस फील्ड में जाना चाहता है। और जैसे बेसिकली बात करें तो मैं भी मैथ स्ट्रीम से हूँ, तो बच्चों को मैथ्स के बारे में बताते हैं कि यहाँ पर इंजीनियरिंग कर सकते हैं और बाकी जितने भी इसके इंपॉर्टेंस हैं सभी इंपॉर्टेंस के बारे में बताया जाता है।
बिल्कुल। और अरविंद जी, शिक्षा के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो बंसल समूह के भी कई योगदान हैं, आप उन योगदानों को किस तरह से देखते हैं?
अगर शिक्षा के क्षेत्र में देखा जाए तो बंसल का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। अगर 2000 यहाँ पे बात करते हैं, 2000 में बंसल ने शिक्षा के क्षेत्र में कदम रखा, आज 21 साल हो गया, तो 21 साल में उत्कृष्ट योगदान दिया। और बात करें कि बंसल जो है तो टेक्निकल समूह, टेक्निकल ग्रुप में या टेक्निकल एजुकेशन में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो बंसल के बारे में जैसे मैं जानता हूँ, मैं भी एक टेक्निकल स्टूडेंट हूँ, तो वहाँ पे बंसल में बीटेक, बीटेक के बीटेक फार्मेसी और एमबीए की तैयारी की जाती है। और बीटेक में भी ब्रांचेस हैं, अगर स्टूडेंट जाना चाहे तो यहाँ पे मैकेनिकल में जा सकता है, इलेक्ट्रिकल में जा सकता है, सिविल में, कंप्यूटर साइंस में, हर फील्ड में। और जहाँ तक मैं बंसल को जानता हूँ तो बंसल का प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, वहाँ पे जो टीचिंग फैकल्टी बहुत ही शानदार है। तो बंसल टीचिंग के साथ अलावा अगर देखा जाए तो हर फील्ड में बंसल बहुत अग्रणी है। आजकल देखा जाए तो यहाँ पे BansalNews, बंसल हॉस्पिटल और जो हबीबगंज पे सबसे बड़ा हॉस्पिटल बन रहा है, हॉस्पिटल के साथ साथ बात करें कि यहाँ पे जो रेलवे स्टेशन बन रहा है तो वो भी बंसल के द्वारा ही कराया जा रहा है। तो बंसल हर फील्ड में बहुत अग्रणी है।
बिल्कुल, यानी कि बंसल समूह के कई योगदानों को आप काफ़ी अप्रिशिएट करते हैं। चलिए आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, टेक्निकल एजुकेशन का ज़माना है, बच्चों को नए नए तरीकों से नॉलेज गेन करना पसंद है। आपसे समझना चाहेंगे कि टेक्निकल एजुकेशन में आप बंसल समूह की किन नीतियों को पसंद करते हैं?
मैम, मैं जब बंसल कॉलेज विज़िट किया था वहाँ पर हर टेक्निकल चीज़ों की अलग अलग लेबोरेटरीज़ हैं और प्रैक्टिकल नॉलेज ज़्यादा सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स को फ़ायदा पहुँचाता है। प्रैक्टिकल नॉलेज सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है और बच्चों को जल्दी समझ में आता है।
बिल्कुल, और टेक्निकल एजुकेशन की अगर बात की जाए तो बंसल समूह के द्वारा भी टेक्निकल एजुकेशन के हर वर्ग के क्षेत्र में उपलब्ध हो सके इसकी निरंतर कोशिश की जा रही है। आपसे समझना चाहूंगी अरविंद जी कि इसके लिए क्या कुछ कदम उठाए जा सकते हैं कि हर वर्ग के क्षेत्र में इन नीतियों को हम पहुंचा सकें?
जैसा कि मैम आपने बोला कि बंसल का जो टेक्निकल एजुकेशन है इसको हर फील्ड में कैसे पहुंचा सकते हैं, तो मैं बता दूं कि जैसे बंसल है तो बंसल जो भी बंसल के फैकल्टी हैं या फिर बंसल के जो भी यहाँ पे ग्रुप है बनाया गया, तो उसके लिए काउंसलिंग, करियर काउंसलिंग कर सकते हैं। कॉलेज में विजिट, कॉलेज जो है तो कॉलेज की पूरी टीम स्कूल में विजिट कर सकते हैं, स्कूल के साथ साथ यहाँ पे कोचिंग क्लासेस में और ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर बच्चों के बारे में यहाँ पे टेक्निकल एजुकेशन का इंपॉर्टेंट के बारे में बताया जाए और साथ में कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट के द्वारा स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है उसके बारे में बताया जाए। तो इससे बच्चे क्या है कि वहाँ पे पढ़ने के लिए ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं ग्रामीण क्षेत्रों में जिनको स्कॉलरशिप के बारे में आइडिया नहीं होता, तो इन सब के बारे में बताएंगे तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा।
जी, यानी कि स्कॉलरशिप स्कीम्स को हर वर्ग तक पहुंचाना है और वेबिनार के थ्रू भी एक अच्छी पहल की जा सकती है। चलिए आशीष के ओर रुख करेंगे। आशीष, एक स्टूडेंट लाइफ में शिक्षा और स्वास्थ्य के बीच सामंजस्य रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आपसे समझना चाहूँगी कि आप किस तरह से अपनी मेंटल कंडीशन और अपनी स्टडीज़ को मेंटेन करते हैं एक साथ।
मेंटल कंडीशन के लिए फॉर योगा और डेली रूटीन एक्सरसाइज, आप अगर डेली अगर जल्दी उठ जाते हैं तो जल्दी एक्सरसाइज करके अपने पढ़ाई पे फोकस करें और बाकी चीज़ों पे ध्यान ना दें। शाम को एक घंटा स्पोर्ट्स के लिए ज़रूर निकालें, जिससे ना आपको आपको फोकस करने में आसानी मिल फोकस करने में ईजिली।
बिल्कुल, यानी कि फिजिकल एजुकेशन पर भी फोकस करना साथ साथ बेहद ज़रूरी है। आशीष, नॉर्मली बच्चे डिसाइड कर लेते हैं ट्वेल्थ तक कि, कि आगे जाकर किस प्रोफेशन में उनको इंटरेस्ट है, किस प्रोफेशन में वो आगे काम करना चाहेंगे। क्या आपने डिसाइड कर लिया है?
यस मैम, सिक्स क्लास में ही मैंने डिसाइड कर लिया था मुझे डिफेंस में जाना है। बस टेक्निकल टेक्निकल एजुकेशन के साथ में पोस्ट अच्छी मिलेगी डिफेंस में, इसलिए मैंने टेक्निकल बीटेक करने का सोचा है।
चलिए, तो आपने तो डिसाइड कर लिया है कि आप डिफेंस सेक्टर में ही जाना चाहेंगे। अरविंद जी, कई ऐसे बच्चे होते हैं जो अपने करियर को लेकर काफ़ी कंफ्यूज्ड रहते हैं, नहीं पता होता है कि आगे किस दिशा में जाने पर उनको अच्छे फल मिलेंगे। आपसे समझना चाहूंगी कि आप उन स्टूडेंट्स की करियर काउंसलिंग किस तरह से करते हैं?
जैसा कि मैम मैं आपने पूछा कैरियर से रिलेटेड, तो सबसे पहले मैं जानना चाहता हूँ कि बच्चा करना क्या चाहे, बच्चा का लक्ष्य क्या है। जो अगर स्टूडेंट का है यहाँ, जैसे मेरे पास जो आता है तो मैं सबसे पहले देखता हूँ कि बच्चे किस फील्ड में जाना चाहते हैं। अगर हमें बच्चे का अगर इंटरेस्ट के बारे में पता चल जाए कि बच्चा अच्छा इस फील्ड में जाना चाहता है, तो इस फील्ड के बारे में हम उस फील्ड के बारे में क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं, उस फील्ड के बारे में बताते हैं। और साथ में अगर जैसा है तो हमारे यहाँ पे एक्सपर्ट फैकल्टी बाहर से बुलाई जाती है। अगर कोई बच्चा इंजीनियरिंग फील्ड में जाना चाहे तो इंजीनियरिंग से रिलेटेड जेई कैसे करना है, फिर अगर कोई बच्चा इसके अलावा अगर यहाँ पे नीट करना चाहे तो नीट के से रिलेटेड वहाँ पे एक्सपर्ट फैकल्टी बुलाई जाती है। अगर कोई बच्चा सिविल सर्विसेज में जाना चाहता है तो उससे रिलेटेड यहाँ पे एक्सपर्ट फैकल्टी बुलाई जाती है। तो उनके द्वारा हम लोग यहाँ पे मोटिवेट मोटिवेशनल सेमिनार देते हैं, प्रोवाइड करते हैं और उसके माध्यम से बताते हैं। और इसमें सबसे बड़ा योगदान होता है कि बच्चा जाना किस फील्ड में, अगर बच्चे के अगर उस इंटरेस्ट के बारे में पता चल जाए तो बहुत ही आसानी हो जाता है उनको गाइड करने में।
बिल्कुल। और सर, कई केसेस ऐसे देखे जाते हैं जिसमें बच्चों को तो किसी पर्टिकुलर फील्ड पर इंटरेस्ट होता है, लेकिन उनके जो माता-पिता हैं उनको कहीं ना कहीं आपत्ति होती है।
जी।
उन केसेस को आप किस तरह से डील करते हैं?
जैसे मैं माता पिता को दिक्कत होती है तो माता पिता को बताए, वहाँ पे हम समझाते हैं कि यहाँ पर जिस फील्ड में अगर वो जाना चाहे तो बच्चे का पहले एक तो इंटरेस्ट हमने देख लिया, और बच्चे यहाँ पे जो पेरेंट्स है पेरेंट्स को गाइड करना पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स को पता नहीं होता कि अगर उनका बच्चा टेक्निकल एजुकेशन या उनको उनकी जो इच्छा है कि हमारा बच्चा बी करे या टेक्निकल एजुकेशन में जाए, तो उसके बारे में नहीं पता होता कि फ़ीस बहुत कुछ लगेगी, हर कुछ है, हमारे बस की बात नहीं, हम एफर्ड नहीं कर पाए। तो जैसे कि यहाँ पे बंसल समूह या टेक बात करें तो यहाँ पर स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है हर फील्ड में, और साथ में अगर कॉलेज से रिलेटेड बात करें तो बस सुविधाएँ उपलब्ध हैं। मतलब हर चीज़, मतलब यहाँ पे पेरेंट्स को अगर समझाया जाए, बताया जाए तो मान जाते हैं, बट उनको उसके बारे में पता नहीं होता कि कितना कॉस्ट लग जाएगा, बहुत कॉस्टली हो जाएगा, एफोर्ड नहीं कर पाएँ। बट ऐसा कुछ नहीं, आजकल गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम निकाली है, तो स्कॉलरशिप के माध्यम से बच्चे आसानी से कर सकते हैं और पेरेंट्स को कन्विंस किया जा सकता है।
बिल्कुल, यानी कि बच्चों के साथ साथ आप उनकी फैमिलीज़ की भी करियर काउंसलिंग करते हैं और मदद करते हैं कि बच्चे काफ़ी सॉर्टेड रहें अपने प्रोफेशन को लेकर आके।
जी।
आशीष से बात कर लेते हैं। आशीष, आपने जिस तरह से बताया कि सिक्स स्टैंडर्ड में ही आपने डिसाइड कर लिया था कि आपको डिफेंस सेक्टर में जाना है, क्या कुछ फैक्टर्स रहे थे, किस तरह से आपने इस लक्ष्य को निर्धारित किया?
मैम एक बस जुनून था मैम डिफेंस में जाने का, और फ्रेंड सर्कल के बारे में कभी नहीं सोचा, क्योंकि और घर वालों ने हमेशा सपोर्ट किया, उन्होंने बोला जो तुम्हें करना वो तुम कर सकते हो। बस एक जुनून था उसके पीछे, अभी भी है, और उसी डिफेंस में ही जाना है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है कि आपके पास घर वालों का सपोर्ट है। कई सारे ऐसे बच्चे मैंने देखे हैं जिनको आगे किसी करियर में कदम ज़रूर रखना होता है, लेकिन फैमिली सपोर्ट नहीं करती है। चलिए अरविंद जी, आपसे भी बात कर लेते हैं। सब पढ़े सब बढ़े बंसल समूह के इस उद्देश्य के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। इस उद्देश्य को हर विद्यार्थी तक पहुंचाने के लिए और क्या करना चाहिए?
हाँ, जैसा कि मैम बंसल समूह का है कि सब पढ़ें सब बढ़े, तो उसमें बंसल जो कैंपस है उसमें एक से आठ तक की एजुकेशन बिल्कुल फ्री दी जा रही है। और उसमें देखा जाए तो ग्रामीण क्षेत्रों में जाएँ तो ग्रामीण क्षेत्रों में वहाँ पे पेरेंट्स को समझाया जाए, बताया जाए, उनकी करियर काउंसलिंग किया जाए। और साथ में देखा जाए तो बंसल कॉलेज के द्वारा, बंसल समूह के द्वारा यहाँ पर बस सेवाएँ बिल्कुल फ्री उपलब्ध कराई जाती हैं। और साथ में यहाँ पर थ्योरेटिकल के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए, और यहाँ पर अगर ऐसा करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा।
बिल्कुल, यानी कि कई तरह की योजनाओं का एक नया तरीके से अगर इंट्रोड्यूस किया जाए तो थोड़ा सहूलियत हो सकती है हर योजना को ग्रामीण क्षेत्रों में पहुंचाने के लिए भी।
बिल्कुल।
चलिए <clears throat> आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, पिछले दिनों कोविड काल था और हमने देखा किस तरह से कई बच्चों को कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ा, ऑनलाइन क्लासेस थी, कई सारी दिक्कतें आई। आप किस तरह से बयां करना चाहेंगे, कैसा रहा आपका कोविड काल पिछले दिनों?
मैम कोविड काल तो किसी के लिए अच्छा नहीं था, पर मैं ऑनलाइन क्लासेस के लिए मुझे भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। सर का सपोर्ट मिला, किशोर सर ने सपोर्ट किया, उसके बाद ही पॉसिबल हो पाया मेरे ऑनलाइन क्लासेस के लिए। सर ने जब क्लास कंडक्ट करते थे, ऑनलाइन क्लास लेते थे, उन्होंने मुझे बुलाया उस टाइम पे, उस टाइम पे मैंने क्लासेस अटेंड करी।
ऑनलाइन क्लासेस के लिए काफ़ी प्रॉब्लम फेस करने पड़े मुझे।
प्रॉब्लम्स थे लेकिन स्मूथली अरविंद सर की वजह से कह सकते हैं कि आपने हैंडल कर ली सिचुएशन। सर ये भी समझना चाहूँगी, हम हमने देखा कि पिछले दिनों कितना नुकसान हुआ बच्चों को पढ़ाई में, जिस तरह का फिजिकल एनवायरनमेंट उन्हें स्कूल में मिल रहा था वो घर पर रहकर नहीं मिल पाया। क्या कहना चाहेंगे इसको लेकर?
हाँ मैम, जैसे कि यहाँ पर बच्चा अगर फिजिकल आता था तो वहाँ पे उनको पढ़ाई लिखाई का ज़्यादा अच्छा माहौल मिलता था, बट हम लोगों ने पूरा प्रयास किया कि हम लोगों ने एक एप्लीकेशन बनवाया, जैसे मशकूर खान केमिस्ट्री क्लासेस हमारे ग्रुप में सबसे बड़े और सीनियर हैं, मैं भी उनसे ही पढ़ा हूँ। तो एक एप्लीकेशन बनाया गया, तो उसके द्वारा अगर कोई बच्चा क्लास नहीं आ पाता तो उसको पूरा इन्वायरमेंट क्लास जैसे मिलता, अगर नहीं आ पाता तो अपने आप को क्लासेस उनके मोबाइल में सेव हो जाती है, तो बच्चा कभी भी जाकर देख सकता है, वहाँ पे टेस्ट दे सकता है।
जी।
मतलब उनको कुछ भी ऐसा फील नहीं होगा कि वो घर पे बैठे हैं, उनको फील ऐसा फील होगा कि हम जाकर क्लास में जाके पढ़ रहे हैं। तो हमने ऑनलाइन लाइव क्लासेस प्लस बहुत सारी करना चाहिए वीडियो लेक्चर के माध्यम से बच्चों को यहाँ पे गुड मतलब क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करने का प्रयास किया। और ऑनलाइन में भी हमने बहुत ही अच्छे, जैसे बहुत सारे लोगों को हमने देखा जूम के थ्रू, गूगल मीटिंग के थ्रू पढ़ाते हैं, बट हमने अपनी कोचिंग का एक पर्सनल एप्लीकेशन बनाया, उसके थ्रू क्लास लेता हूँ। और उस क्लास की सबसे बड़ी विशेषता है कि उसमें लाइव क्लास तो दिखती है, अगर कब बच्चा छूट जाए, अगर नहीं पढ़ पाता तो मैंने बताया कि कभी भी वो जाके देख सकता है, उसके पास बिल्कुल साल भर जब तक उसका पेपर ना हो जाए, एग्जाम ना हो जाए, तब तक क्लासेस उसके मोबाइल में स्टोर रहती है।
बिल्कुल, चुनौतियाँ थी लेकिन ज़रूर हमने कोशिश की कि किसी तरह से इन्हें हैंडल किया जाए। लेकिन अरविंद सर, प्रेजेंट सिचुएशन पर मैं थोड़ी सी चर्चा करना चाहूँगी कि किस तरह से हर बच्चे को प्रमोट किया जा रहा है आगे क्लासेस में, कि चूँकि हम लोग एग्जाम्स कंडक्ट नहीं करवा सकते हैं, आगे किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, क्या कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं बच्चों के करियर को जब ध्यान में रखा जाएगा तो?
जी मैम। जी, जैसे मैम कि कोविड की वजह से सभी बच्चों को प्रमोशन दे दिया गया, तो बच्चों को आकलन नहीं हो पाया कि जैसे कुछ बच्चे थे कि उनका टारगेट था कि हम मेरिट में हमारा मेरिट आएगा, हमारा इतना परसेंट, हमें इस, मतलब जो भी सबका बच्चों का टारगेट होता है, तो इस बार सभी बच्चों का आकलन नहीं हो पाया।
बिल्कुल।
बट मैं इतना ही ज़रूर बोलना चाहता हूँ कि सभी बच्चों को बिल्कुल मेहनत करना है, और जिससे मेहनत करेंगे तो मेहनत करने वालों की हार नहीं होती। और दूसरी बात, जितना आप मेहनत करेंगे उसके हिसाब से आपको परिश्रम का फल मिलेगा। अगर आप मेहनत करेंगे तो ये जो मेहनत है बर्बाद नहीं जाएगी। मेहनत कहीं कहीं आपको जेई या नीट किसी फील्ड में जाना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं नॉलेज ये आपका काम आएगा। और आपको बता दूं कि जैसे सभी बच्चे जो प्रमोशन मिल गया, तो अब जो बच्चे हैं तो प्रमोशन का बिल्कुल ध्यान रखें, सभी बच्चे पढ़ाई करें, सभी बच्चे मेहनत करें, और ऐसा कोई कंपलसरी नहीं कि हो सकता है कि आपको प्रमोशन मिले। तो मैं यही संदेश देना चाहूँगा, यही बताना चाहता हूँ कि सभी बच्चे बिल्कुल पढ़ाई पे मेहनत करें, फोकस करें।
बिल्कुल, यानी कि प्रमोशन के बावजूद भी परिश्रम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आगे जब प्रोफेशन चूज़ करने की बात आएगी तब हो सकता है कहीं ना कहीं आपके इस परिश्रम का फल आपको उस समय मिल जाए। चलिए आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, सोशल मीडिया का ज़माना है और हर बच्चा सोशल मीडिया पर एक्टिव रहता है, आपसे समझना चाहूँगी आप किस तरह से देखते हैं इसे?
सोशल मीडिया साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं और कुछ उसके प्रॉफिट्स भी हैं, पर साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा हैं, इसलिए मैं सोशल मीडिया का यूज़ कम से कम यूज़ करने का सजेस्ट करूँगा बस।
अच्छा, यानी कि आप सोशल मीडिया पूरी तरह से क्विट कर चुके हैं?
नो मैम,
अच्छा, यूज़ करते हैं। चलिए अरविंद जी, ये समझना चाहूँगी आपसे, सोशल मीडिया को लेकर कई राय देखने को मिलती हैं बच्चों में भी, कहीं-कहीं बच्चों का बिलीव रहता है कि सोशल मीडिया अगर क्विट कर देते हैं तो प्रोफेशन में अच्छी तरीके से हम लोग प्रोग्रेस कर पाएंगे, लेकिन आजकल कई सारी अपडेट्स होती हैं सोशल मीडिया पर ही मिलती हैं, क्या कहेंगे उसके लिए?
for education purpose.
मैम सोशल मीडिया के मतलब दोनों पहलू, अच्छे पहलू हैं, बुरे पहलू। डिपेंड करता है कि वो बच्चा किस मतलब पहलू में यूज करना चाहता। जैसे सोशल मीडिया के माध्यम से हमें बहुत सारी जानकारी मिल जाती है, हमें हर चीज़ का नया नया अपडेट मिल जाता है, बिल्कुल क्या हो रहा है इस दुनिया में, वर्ल्ड में, मतलब सबसे हम कनेक्ट हो सकते हैं। और अगर वही सोशल मीडिया का ज़्यादा उपयोग करेंगे, दुरुपयोग करेंगे तो हमारे लिए हानिकारक भी है। तो सोशल मीडिया हमें उतना उपयोग करना जितने हमारे लिए कारगर कारगर है। बाकी इतना यूज नहीं करना कि उसका डिसएडवांटेज होने लगे, जिससे आपको हानि होने लगे, नुकसान होने लगे। तो सोशल मीडिया का हमें ध्यान देकर उपयोग करना है।
बिल्कुल, और सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंस से कई सारे केसेस भी हमें देखने को मिलते हैं जहां पर बच्चे किस कुछ ना कुछ गलत कर बैठते हैं और कह सकते हैं कि गाइडेंस की कमी होती है कहीं ना कहीं।
जी मैम।
आप अपनी कोचिंग क्लासेस में क्या इस पर फोकस करते हैं कि किस तरह से आपको बच्चों को गाइड करना है, आगे जाकर हर एक कदम को उनके साथ ही रखना है?
जैसा कि मैम अपनी कोचिंग क्लास में तो मैं बता दूं कि अपने हमारी कोचिंग क्लास में जो बच्चा आता है तो मैं शुरू से उस पर फोकस करता हूं कि जैसे क्लास लिया तो क्लास लेने के बाद अगले क्लास में बच्चा वो जो हमने पढ़ाया तो पढ़ के आया कि नहीं पाया। जैसे टॉपिक कंप्लीट हो तो उसके बाद चैप्टर मतलब उसका टेस्ट होता है, यूनिट टेस्ट होता है, फिर यूनिट टेस्ट के बाद फिर ग्रुप यहाँ पे आ, उनका जो सिलेबस है तो यहाँ पे जैसे स्कूल में उनका first term, second term, third यहाँ पे फाइनल होता है, उस हिसाब से हमारे यहाँ भी टेस्ट होता है। और टेस्ट में जो बच्चा बहुत अच्छा परफॉर्म करता है तो उसकी जो फीस है वो फीस हम लोग रिफंड कर देते हैं। और हमारे यहाँ पे जितनी ब्रांचेस है तो सभी का जैसे देखा होगा कि कोई भी गवर्नमेंट जो एग्ज़ाम कराता है तो कोई सेंटर लेता है पर्टिकुलर, उस सेंटर में टेस्ट कराता है। तो हमारे यहाँ भी इसी प्रकार आ, कोई ना कोई सेंटर सेलेक्ट करते हैं या फिर कहीं स्कूल लेते हैं और उस स्कूल में पूरा एग्ज़ाम कराया जाता है। तो उसमें जो सात सौ आठ सौ जो बच्चे पूरे बच्चे आते हैं टेस्ट देने के लिए, और हम लोग इतना तैयारी करा देते हैं, इतने प्रिपरेशन करा देते हैं कि बच्चा अगर बोर्ड में जाता है तो उनको बिल्कुल जो बोर्ड का फियर हो बिल्कुल फियर नहीं रहता, वो बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं। और वही, हाँ जी।
बिल्कुल। चलिए, तो आपने बताया आप कोचिंग में किस तरह से बच्चों को गाइड करते हैं। चलिए आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, पिछले दिनों कोविड काल था और फिलहाल भी जारी है, स्कूल्स फिलहाल शुरू नहीं हुए हैं और बच्चों के शेड्यूल में कहीं ना कहीं बहुत बड़ा डिस्टर्बेंस आया है। आप क्या कुछ डिफरेंसेस देख रहे हैं पिछले दिनों से?
मैम सबसे बड़ा इफेक्ट आया, स्कूल बंद हो गए, फिज़िकल क्लासेस अटेंड नहीं हो पाई, ऑनलाइन क्लासेस शुरू में स्टार्टिंग में मन नहीं करता था अटेंड करना ऑनलाइन क्लास, पर कोविड के कारण सब कुछ करना पड़ा, पर ऑनलाइन क्लासेस अरविंद सर के सपोर्ट की वजह से मेरा पॉसिबल हो पाया, नहीं तो ऑनलाइन क्लासेस तो पॉसिबल नहीं थी मेरे लिए।
बिल्कुल, और आगे भी तमाम चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। अरविंद जी, आपसे समझना चाहूँगी कितना डिफिकल्ट होगा अब आगे जाकर दोबारा से उस सिचुएशन में बैठना, दोबारा से बच्चों को मेंटली उस चीज़ के लिए प्रिपेयर करना कि वो क्लासेस होंगी, परफेक्ट शेड्यूल होंगे, क्या कहेंगे?
मैम इसमें सबसे पहले मैं बोलना चाहता हूँ कि जितने पेरेंट्स हैं सभी पेरेंट्स अपने बच्चों को क्लासेस है तो क्लासेस के प्रति यहाँ पे रुचि दिखाएँ और बच्चों को क्लास अटेंड करने के लिए बोला जाए। अगर बच्चे क्लासेस से दूर हो जाएंगे, ऑनलाइन क्लास अटेंड नहीं करेंगे, ऑफलाइन तो अभी ले नहीं सकते जब तक गवर्नमेंट की गाइडलाइंस नहीं आ जाए, तो बच्चों को वही देना कि ऑनलाइन क्लासेस हो रही है तो उस क्लास को ज्वाइन करें। अगर बच्चे क्लास ज्वाइन नहीं करेंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि बच्चों का पढ़ने से मन ही हट जाएगा, बच्चे यहाँ पे पढ़ाई पे फोकस नहीं करेंगे। तो मैं सभी पेरेंट्स को, सभी बच्चों को यही बोलूँगा कि सभी बच्चे यहाँ पे जो भी क्लास, स्कूल की क्लास, कोचिंग की क्लास जो भी प्रोवाइड की जा रही है उस क्लास को प्रॉपर तरीके से करें और टाइम टाइम पर उसको अपडेट करें। और रही बात कि अगर उससे रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम आती तो अपने स्कूल टीचर या कोचिंग टीचर या फिर जैसे हमारे यहाँ पे जितने भी है तो हमारे पास अलग अलग फैकल्टियाँ हैं, अलग अलग टीचर हैं, उनसे कंसल्ट कर सकते हैं।
अरविंद जी, इसी कड़ी में आपसे ये भी समझना चाहूंगी, कई बार हम देखते हैं कि बच्चे काफ़ी छोटी उम्र से ही कोचिंग की ओर रुख कर लेते हैं, समझ लेते हैं कि चलिए आईआईटी करनी है, जेईई करनी है और सिक्स स्टैंडर्ड से ही प्रिपरेशन शुरू कर देते हैं। उस तरीके की जब सिचुएशन आती है तो बच्चों को अपना नॉर्मल शेड्यूल कैरी आउट करने में भी दिक्कत होती है। क्या कहेंगे ऐसे बच्चों के लिए, कब से प्रिपेयर करना शुरू करना सही माना जाता है?
तो मैम जैसे बच्चे आजकल सिक्स सेवन एट नाइन से बिल्कुल तैयारी करना स्टार्ट करते हैं, तो बच्चों आजकल जैसे बच्चे हो गए या पेरेंट्स हो गए तो बहुत जागरूक हो गए, तो अपने बच्चों का जो है तो उन बच्चों का सबसे पहले टारगेट डिसाइड होता है कि हमें जेई करना है, जे डबल ई में जाना है, नीट में जाना है। तो उस चक्कर में बच्चे क्या है अपना फोकस पहले से फिक्स है तो उस फील्ड में बच्चे शुरू से तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं और पेरेंट्स भी बहुत जागरूक हैं तो बच्चों बच्चों को भी उसी फील्ड में डाल देते हैं। तो हाँ यही कि बच्चे अगर शुरू से मेहनत करें, इसी प्रकार मेहनत करें तो एक दिन सेलेक्ट हो जाएंगे और बहुत अच्छा करेंगे।
बिल्कुल। चलिए आशीष से भी बात कर लेते हैं। आशीष, योगा और मेडिटेशन काफ़ी अहम भूमिका अदा करता है एक स्टूडेंट लाइफ में, करियर के लिए भी अच्छा होता है और कह सकते हैं कि एक फोकस डिफाइन करने में काफ़ी मदद करता है। आप किस तरह से देखते हैं इसे?
इसमें फोकस डिफाइन करने में बहुत ही योगदान देता है योगा। दस मिनट का योगा आपको पूरे दिन भर का आपका मैनेजमेंट डिसाइड कर सकता है, पूरा टाइम मैनेजमेंट आपका बना देता है, दिन पढ़ाई में फोकस करने में आसानी होती है।
बिल्कुल, फोकस करने में आसानी होती है और काफ़ी बच्चे इसे एक काफ़ी अच्छा तरीका समझते हैं पढ़ाई पर ज़्यादा अच्छी तरीके से क्लियरेंस पाने का। अरविंद जी, आपकी ओर रुख करना चाहूँगी, आपसे समझना चाहूँगी कि इस दौरान काफ़ी बच्चे कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन में भी हैं, कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, कुछ ऐसे डाउट्स हैं जो अभी तक उनके मन में हैं, ना सिर्फ करियर को लेकर बल्कि अपनी एजुकेशन को लेकर भी। तो आपसे समझना चाहूँगी कि आगे के दौर में क्वालिटी एजुकेशन के महत्व को किस तरह से देखा जाएगा?
मैम जैसे क्वालिटी एजुकेशन के महत्व की बात है तो क्वालिटी एजुकेशन यहाँ पे है तो बच्चों के लिए सबसे पहले है कि बच्चे अपना जो भी डाउट है या जो भी कन्फ्यूजन है तो उसके लिए कंसल्ट करें, अपने पेरेंट्स से करें। सबसे बड़ा वहाँ पे गुरु बात करें तो वहाँ पे उनके पेरेंट्स से, फिर उसके बाद टीचर है तो पेरेंट्स से बताएँ, टीचर से बताएँ, तो उसके द्वारा जो भी उनके मन में कन्फ्यूजन चल रहा है कैरियर से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, तो उनके कन्फ्यूजन के उनके जो माइंड में जो भी भ्रांतियाँ चल रही हैं उन सबको क्लियर किया जाएगा।
चलिए आशीष की ओर रुख कर लेते हैं इसी के साथ ही। आशीष, आप अपने जैसे स्टूडेंट्स को क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि काफ़ी बुरे दौर से वो गुजर रहे हैं और आगे जाकर भी सेटलमेंट होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
बस मैं यही कहूँगा लास्ट में अपने लक्ष्य के प्रति वफादार रहें, ईमानदार रहें और मेहनती रहें बस।
बिल्कुल, चलिए इसी के साथ अरविंद जी आपसे भी जान लेती हूँ कि अंत में आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
लास्ट में मैं ये संदेश देना चाहता हूँ कि सभी बच्चों जैसे यहाँ पे प्रमोशन मिल गया है तो प्रमोशन मिल गया तो ठीक है, अपनी पढ़ाई बंद नहीं करना, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखना है और जो आने वाले सिचुएशन है उसमें भी हमें सभी स्टूडेंट को बिल्कुल पढ़ाई पे फोकस करना है और सभी बच्चे अब प्रमोशन के उस पर ना रहें, सभी बच्चों को मेहनत करना है। और जैसे एक बोला गया सेंटेंस कि मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो आप मेहनत करेंगे तो आपकी हार कभी नहीं होगी और कहीं ना कहीं ये जो मेहनत है तो इस मेहनत का परिणाम आपको मिलेगा।
बिल्कुल, एंड नोट के हिसाब से पूरा कंक्लूजन अगर देखा जाए तो इस प्रोग्राम का यही निकलता है कि प्रमोशन ज़रूर मिला है और पिछले दिनों कोरोना काल की वजह से कई सारी चुनौतियों का भी सामना करना पड़ा है, लेकिन अब सिचुएशंस धीरे धीरे संभलती जा रही हैं और ऐसे में हमें भी संभलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप सभी अपनी पढ़ाई पर फोकस करें और करियर को लेकर भी अपना ध्यान थोड़ा सा डाइवर्ट ना होने दें। बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का ही हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। और इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में भी फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए लक्ष्य के साथ। तब तक के लिए बने रहिए BansalNews के साथ।